हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से सबसे बड़ी खुशखबरी आई है, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। उससे पहले आप लोगों को बता दूं, आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हो, जिस स्टेट से इस वीडियो को वॉच कर रहे हो, नीचे कमेंट करके उसका मेंशन ज़रूर कर दें, ताकि जब भी आपके डिस्ट्रिक्ट के आसपास से या फिर टू बी प्रिसाइज आपके डिस्ट्रिक्ट से ही रिक्रूटमेंट आती है तो उसकी जानकारी आपको बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पे दी जा सके। बाय the way, कस्तूरबा गांधी यानी कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से जो भी रिक्रूटमेंट अभी तक आई है, जिसके कुछ डेट अभी भी बचे हुए हैं और वो सब वीडियो आपसे मिस हो चुकी है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ से जाकर उन सारे वीडियोस को देख लीजिए जो कि आपके आसपास के ज़िले से या फिर जनपद से बनते हैं, तो उनको जाकर ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। बाय the way, नीचे कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके पीडीएफ ले सकते हो। अब जो न्यूज़ आई है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से, वो मैं आपको बता देता हूँ। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में होता क्या था, सिर्फ और सिर्फ महिला शिक्षकों को यहाँ पे प्राथमिकता यानी कि जो है प्रेफरेंस दिया जाता था, जिस कारण से जो है बहुत सारे पोस्ट क्या होते थे, खाली रह जाते थे। इस वजहों से जैसे कि सपोज़ कर लो मैथ्स के तो चलो महिला अभ्यर्थी मिल जाती थी, बट केमिस्ट्री हो या फिर फिजिक्स के पीजी टीचर के तौर पे जो है आपको संख्या कम मिलती थी। तो ऐसे में पुरुषों को फिर से शामिल किया गया और अब जो है क्या किया जा रहा था, यूपी में उन्हें हटा दिया जा रहा था। अब देखिए उनके ऊपर एक खबर आई है, कस्तूरबा गांधी स्कूलों में तैनात चौवालीस शिक्षकों और कर्मचारियों को हाई कोर्ट से राहत। क्या कहा गया है इनमें, कहा गया कि इनको जो निकालने की प्रक्रिया हो रही थी, इन्हें जो है हटाने की प्रक्रिया हो रही थी, उसे फिलहाल रोक दिया गया है। यहाँ से मोहम्मद इजहार जो कि डीसी हैं बालिका शिक्षा बेसिक शिक्षा विभाग के, उन्होंने क्या कहा, उनका स्टेटमेंट देख लीजिए। कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में तैनात अध्यापकों और कर्मचारियों को न्यायालय से स्थगन आदेश मिलने के बाद नवीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ की जा रही है। यानी कि ये अब अगले ग्यारह महीने तक काम कर पाएंगे और सीधी सीधी बात है, जिन्होंने इतने दिनों तक काम करा उनको आप हटा सकते नहीं हो ऐसे। अब यहाँ से कुछ और खबर देख लीजिए। सरकार जो पुरुष को हटाने के लिए प्रोसेस ला रही थी, अब जो है हाईकोर्ट ने जल जवाब तलब किया है। उनसे पूछा गया कि क्यों इसे हटाया जा रहा है, पुरुष जो हैं उन्हें क्यों हटाया जा रहा है, और इसके लिए तीन जुलाई को जो है तारीख लगाई गई है कि तीन जुलाई को आपको एनी how जो है सारी जानकारियाँ कोर्ट के सामने रखनी होगी। तो ये थी न्यूज़। आगे इस पर कोई भी अपडेट आता है तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। Thank you so much for watching this video. Have a good day.